जीतूंगा मैं, यह मेरा वादा है, जीतूंगा मैं, यह मेरा वादा है, कोशिश मेरी सबसे ज़्यादा है, हिम्मत भी टूटे तो भी नहीं रुकूंगा, हिम्मत भी टूटे तो भी नहीं रुकूंगा, मजबूत बहुत मेरा इरादा है। दोस्तों इसी के साथ आप सभी का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को बोर्ड परीक्षा में 90% मार्क लाना चाहते हैं तो आपको एक स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। देखिए जितने भी टॉपर होते हैं वो एक स्मार्ट वर्क करते हैं, ठीक है। आपको यह ना हो कि आपके पास किताब आ गया तो आप किस किताब को केवल रट्टा मार रहे हैं, तो इस तरह कभी भी आप board exam को टॉप नहीं कर सकते हैं और कभी भी 95% मार्क गेन नहीं कर पाएंगे। तो आपको 95% नंबर गेन करने के लिए स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। आपको स्मार्ट वर्क कैसे करना है आप सभी को अभी बताने वाले हैं कि जो टॉपर होते हैं, टॉपर किस प्रकार से बोर्ड परीक्षा की तैयारी करते हैं कि जिससे वो अपना बोर्ड परीक्षा में टॉप कर जाते हैं और अच्छे नंबर को प्राप्त करते हैं। तो देखिए, आपको बोर्ड परीक्षा में टॉप करना है तो पहले आप सभी को हिंदी का संपूर्ण सिलेबस, इसी प्रकार से प्रत्येक सब प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको सिलेबस लिख लेना है। यदि आपको सिलेबस नहीं पता होगा तो आप सभी को प्रत्येक सब्जेक्ट का सिलेबस आप सभी को बता देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप सभी को कक्षा 10 की 2025 बोर्ड परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी छात्रों के लिए पूरा संपूर्ण सिलेबस बताने वाले हैं। तो आपको साथ में ये भी बताएंगे कि कौन सा टॉपिक है जहां से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाते हैं, कौन से टॉपिक से आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, किस टॉपिक से कितने नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। ये आपको तैयारी करने से पहले आपको जानना जरूरी होता है। और टॉपर यही करते हैं कि पहले अपने सिलेबस को लिखते हैं, कौन से टॉपिक से कितने नंबर का प्रश्न पूछा जाता है, सभी प्रश्नों को एक जगह लिख लेते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप सभी को बताते हैं कि हिंदी का संपूर्ण सिलेबस है क्या, ठीक है। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और जितना सिलेबस बताने वाले हैं एक जगह कॉपी पे नोट कर लीजिए, बस इतना पढ़ के चले जाइए। आप हिंदी के पेपर में 95, 90 नंबर या 95 नंबर आप गेन करेंगे, ठीक है। देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आपको बताते हैं कि बहुविकल्पी प्रश्न आपका कितने नंबर का पूछा जाता है। देखिए बहुविकल्पी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में 20 नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। जो हिंदी का पेपर होता है वो टोटल कितने नंबर का होता है, 70 नंबर का होता है। 70 नंबर में आपको टोटल 20 नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न होगा और 50 नंबर का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है। यहाँ पे जो भी टॉपिक आपको बताने वाले हैं, ठीक है, उन टॉपिकों से आपके केवल बहुविकल्पी प्रश्न ही पूछा जाता है। तो देखिए पहला टॉपिक क्या है आपका, हिंदी गद्य के विकास का संक्षिप्त परिचय आपको पढ़ना है। देखिए, आप हिंदी गद्य के विकास का जो संक्षिप्त परिचय ही केवल पढ़ना है तो उसमें भी आपको केवल क्या पढ़ना है, तो शुक्ल युग और शुक्लोत्तर युग ही पढ़ना है। इसके अलावा आप जितने भी टॉपिक होंगे उनको छोड़ सकते हैं, सभी को आपको नहीं पढ़ना रहता है। इस पर आप लिख लीजिए कि जो शुक्ल युग है और शुक्लोत्तर युग है, यहाँ से आपकी टोटल पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे बहुविकल्पी के रूप में और प्रत्येक एक एक नंबर का होता है। इस तरह आपका हिंदी गद्य के विकास में से संबंधित आपके पाँच नंबर के प्रश्न बहुविकल्पी के रूप में आते हैं। यहाँ से आपके दीर्घ उत्तरी प्रश्न नहीं आते हैं, आपके जो आते हैं बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं। ठीक है, अब देखिए अगला टॉपिक आप लिखिए अपनी कॉपी पे कि हिंदी जो पद होता है, अब हिंदी पद का विकास का संक्षिप्त परिचय में आपको केवल रीतिकाल और आधुनिक काल पढ़ना है, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में टोटल पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का होता है और टोटल पाँच नंबर के होंगे। तो आप जो आपका पद होगा उससे आपको रीतिकाल और आधुनिक काल के बारे में ही केवल पढ़ना है। इन टॉपिकों को लिखिए और केवल इन्हीं टॉपिकों को पढ़ लीजिए, इसी से प्रश्न आपके पूछे जाएंगे, इससे एक भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, तो जितना भी आपको टॉपिक बता रहे हैं इन टॉपिकों को क्लियर कीजिए और साथ में आप सभी को जितने भी टॉपिक बताएंगे इन टॉपिकों पे आपको क्लास भी देने वाले हैं, उन क्लासों को आप जरूर देख के नोट्स बना लीजिएगा। ठीक है, देखिए तीसरा क्या है, रस। अब रस में देखिए बहुत से रस होते हैं, उसमें से आपको केवल कौन सा रस पढ़ना है, हास्य रस और करुण रस। अब हास्य रस करुण रस में पढ़ना क्या है, आपको उसका परिभाषा जानना चाहिए, उदाहरण क्या होता है और पहचान। देखिए आपके बोर्ड के परीक्षा में कभी परिभाषा तो पूछेगा ना, इसलिए कि ये प्रश्न केवल एक नंबर के यहाँ से पूछा जाएगा रस से। तो आपको उदाहरण देकर या आपको रस देगा उसके पहचान पूछ लेगा कि कौन सा रस है, हास्य रस है या करुण रस है। तो आपको इसको पढ़ना है और समझना है। तो यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाएगा, एक नंबर का होगा, तो हास्य रस और करुण रस से बहुविकल्पी के रूप में एक नंबर का प्रश्न आएगा। ठीक है, अब देखिए आपका अगला टॉपिक क्या है, अलंकार। अब अलंकार है तो अलंकार में देखिए आपका कौन कौन सा अलंकार में भी बहुत से अलंकार होते हैं, अर्थालंकार, शब्दालंकार, इस प्रकार से अनेक प्रकार के अलंकार है, लेकिन सभी अलंकार को आपको नहीं पढ़ना है। उसमें आपको उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, सिर्फ इन्हीं तीनों अलंकार को पढ़ना है। और पढ़ते समय इसके लक्षण आपको पता होना चाहिए कि इसका लक्षण क्या है और साथ में इसका उदाहरण आपको जरूर आना चाहिए, इसलिए कि आपको बोर्ड के परीक्षा में एक उदाहरण देगा और उससे पूछेगा कि ये कौन सा अलंकार है। इस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के परीक्षा में आता है। अलंकार से भी आपका एक नंबर का प्रश्न पूछता है और एक नंबर का ही होता है, एक प्रश्न आएगा और एक नंबर का प्रश्न होगा। ठीक है, इसका परिभाषा नहीं पूछता आपसे, एक उदाहरण देगा और उसमें पूछेगा कि कौन सा अलंकार होता है। तो ठीक है, तो जितने भी टॉपिक बता रहे हैं इन टॉपिकों को लिखिए, इन टॉपिकों को क्लियर कीजिए और किसी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए।
आपको एक बात और बता दें कि जितने भी टॉपिक बता रहे हैं इन टॉपिकों को पर वीडियो आपको ज़रूर देंगे। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। ठीक है, चलिए अगला टॉपिक देखते हैं कि अगला टॉपिक से कैसा प्रश्न आएगा। अगला है आपका छंद। अब छंद से भी एक प्रश्न ही आता है और एक नंबर का ही आता है केवल। तो देखिए छंद में बहुत से छंद होते हैं, जिसमें से केवल आपको सोरठा और रोला, यही दोनों छंदों का पढ़ना है। इसमें से इसका लक्षण क्या होता है और उदाहरण पढ़ना रहता है। ठीक है, इसकी परिभाषा आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके बोर्ड के एग्जाम में इसका परिभाषा नहीं पूछेगा। इसका लक्षण जानते रहिए और इसका उदाहरण आप जानते रहिए। यहाँ से भी आपका एक नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगले टॉपिक को देखते हैं। देखिए अगला टॉपिक है उपसर्ग। ठीक है, अब उपसर्ग में आपको उपसर्ग पता होता है कि कोई भी शब्द उसके प्रारंभ में कोई अन्य शब्द लग, लगता है तो उसे क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। जैसे निर्मल, निर्मल एक शब्द है, इसमें स्टार्टिंग में क्या लगा, संधि विच्छेद करेंगे तो नीर आ जाएगा ना, तो ये नीर क्या हो जाएगा, प्रारंभ में जो नीर प्लस मल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, नीर जो शब्द लग रहा है ये क्या है आपका, उपसर्ग हो जाएगा। तो उपसर्ग में देखिए कौन कौन से शब्द पे ध्यान देना है, अ पे, अन, अधि, अप, अनु, अप, उप, स, निर, अभि, परि, सु। ठीक है, इस प्रकार से आपका उपसर्ग पूछता है। ये भी उपसर्ग से केवल एक नंबर का ही बहुविकल्पी में प्रश्न बनता है। तो अभी जितने भी टॉपिक बता रहे हैं जहाँ से आपके केवल बहुविकल्पी प्रश्न ही पूछता है। ठीक है, तो पूरा डिटेल इसकी पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है। बहुविकल्पी जो प्रश्न रहता है बहुविकल्पी के तरह ही पढ़ा जाता है। अब गधों की तरह यदि कोई पढ़ता है तो तो 95% मार्क लाना उसके लिए कठिन हो जाएगा। आपको किताब मिले, पूरा किताब को रट्टा मारने लगे तो आपको 95% नहीं ला पाएंगे, कभी भी नहीं ला पाएंगे। आपको एक स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। अब स्मार्ट वर्क करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जितनी भी टॉपिक बता रहे हैं, कहाँ से बहुविकल्पी प्रश्न बन रहा है, कहाँ से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बन रहा है, इसको लिखिए। इन टॉपिकों को आप तैयार कीजिए और प्रैक्टिस कर लीजिए, आप आसानी से 95% मार्क ला सकते हैं। ठीक है, अब चलिए अगला टॉपिक देखिए। देखिए तद्भव, तत्सम और पर्यायवाची, इन तीनों से मिला के केवल एक नंबर का ही प्रश्न पूछा पूछता है, तो इसको आप बहुविकल्पी की तरह ही रखिएगा। अगला देखिए, अब संस्कृत से संबंधित कैसा बहुविकल्पी प्रश्न आएगा। देखिए संस्कृत व्याकरण से सर्वनाम से आपका पूछता है, जैसे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन पूछता है, या कौन सी विभक्ति होता है, इस प्रकार से प्रश्न आपका आता है। जिसमें आपको केवल दो शब्दों पे ही ध्यान देना है, तद वाला पे और युष्मद वाला पे। सिर्फ इन्हीं दोनों शब्दों को ध्यान दे के इसकी विभक्ति, इसका विभक्ति और इसका वचन आप बस याद कर लीजिए, इसी से एक नंबर आपका बन जाएगा। पूरा याद करने की संस्कृत में ज़रूरत नहीं है, बस जितने भी टॉपिक बताएं बस इन्हीं टॉपिकों को आप क्लियर कर लीजिए।
इसके बाद देखिए अगला दसवां टॉपिक क्या है, वाच्य प्रयोग और वाच्य परिवर्तन। यहाँ से भी एक नंबर का आपके बोर्ड के एग्जाम में पेपर में आता है। साथ में पद परिचय, विकारी शब्द क्या होता है, अविकारी शब्द क्या है होता है, इसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। यहाँ से भी आप एक नंबर का बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो जितने भी टॉपिक बताएं इन टॉपिकों से आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुविकल्पी के रूप में बीस नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। अब चलिए आप दीर्घ उत्तरी दीर्घ उत्तरी जहाँ से प्रश्न बनते हैं उन टॉपिकों को देखते हैं। देखिए यहाँ से अब प्रारंभ होता है खंड ब, और खंड ब आपके जो प्रश्न पत्र रहेगा उस पर लिखा रहता है खंड ब। इसमें वर्णनात्मक प्रश्न यानी दीर्घ उत्तरी प्रश्न पूछे जाते हैं। आपके खंड ब जो होता है इस भाग से टोटल पचास नंबर के प्रश्न आते हैं। ठीक है, देख लीजिए कितने नंबर के आते हैं, पचास नंबर के यहाँ से आपके लिखित प्रश्न आते हैं। अब देखिए जब लिखित प्रश्न आते हैं तो कहाँ से किस टॉपिक से आते हैं, तो देखिए पहला आपका है गद्यांश पर आधारित प्रश्न, टोटल आपके छः नंबर का प्रश्न यहाँ से आएगा। अब देखिए जो गद्यांश आप पढ़ते हैं उस गद्यांश में से जैसे ममता हो गया, तो आपके दो तीन चैप्टर स्टार्टिंग के ही केवल गद्यांश को आप तैयार कर लीजिए। पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर और तीसरा चैप्टर, इन तीनों से आप तैयार कर लेंगे तो आपका इसी में से एक गद्यांश आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाता है, जिस पे आप गद्यांश से आपको संदर्भ लिखना रहता है। ठीक है, संदर्भ लिखेंगे, फिर हिंदी में उसका व्याख्या करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको इसका प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, तो छः नंबर का गद्यांश से संबंधित प्रश्न आता है। अगला देखिए पद्यांश जो आप पढ़ते हैं, पद्यांश से संबंधित भी आपके बोर्ड के एग्जाम में छः नंबर का प्रश्न आता है। इसमें भी आपका एक पद देगा, उस पद को पढ़ने के बाद आपको उसका संदर्भ लिखना रहेगा, संदर्भ लिखने के बाद हिंदी में उसकी व्याख्या करना रहेगा। इतना आपको करना रहता है। यदि आपको ये सभी पता नहीं है तो आप वीडियो जो चैनल है मेरा सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी को गद्यांश पद्यांश पे संबंधित जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है उन सभी प्रश्नों को कराने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए अगला है संस्कृत। संस्कृत से संबंधित भी गद्यांश देता है। इसका क्या करना रहता है, इसका संदर्भ लिखना रहेगा और साथ में हिंदी में आपको अनुवाद करना रहता है। तो संस्कृत जो चैप्टर है आप देखे होंगे उसमें गद्यांश दिया रहता है। गद्यांश आपको एक पैराग्राफ दे देगा संस्कृत में, उसका आपको क्या करना रहेगा, पहले संदर्भ लिखेंगे, फिर उसका हिंदी में आप अपने शब्दों में अनुवाद करेंगे। तो आपका ये प्रश्न रहता है टोटल पाँच नंबर का। ठीक है, तो ये आपका गद्यांश से संबंधित पाँच नंबर का रहेगा। इसके अलावा पद्यांश आ जाता है। पद्यांश में भी आपका एक संस्कृत में पद्य देगा, पद्य देने के बाद आपका संस्कृत उसका हिंदी में क्या करेंगे, संदर्भ लिखेंगे, फिर इसका हिंदी में अनुवाद करेंगे। ये भी आपका पाँच नंबर का, तो पाँच नंबर का ये प्रश्न रहेगा, तीसरा पाँच नंबर का ये रहता है। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखिए आपका खंड काव्य होता है। जैसे आप लोग मुक्तिदूत पढ़ते हैं तो इस तरह मुक्तिदूत जो होता है यहाँ से आपके संबंधित तीन नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। यह खंड काव्य में जैसे आपका गांधी जी का जीवन परिचय चलिए चरित्र दे देता है या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, या प्रथम सर्ग द्वितीय सर्ग इस तरह करके देता है प्रश्न में। तो ये टोटल तीन नंबर का रहता है, आपको लिखना रहता है, ठीक है। इसमें भी कई प्रश्न आपके बनते हैं। तो जो जिस जिला में जो खंडकाव्य पढ़ाया जाता है उसी खंडकाव्य को आपको करना रहता है। यदि इसके बारे में आपको नॉलेज नहीं होगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे संबंधित भी आपके सभी वीडियो आपको अपलोड करेंगे। इसके बाद देखिए अगला, लेखक का जीवन परिचय, ठीक है। आपको दो तीन जीवन परिचय बता रहे हैं, इसमें से आपके बोर्ड के एग्जाम में एक जीवन परिचय मिल जाता है। आपके बोर्ड के एग्जाम में कम से कम तीन जीवन परिचय देता है, तीन लेखक का नाम देगा, उसमें से एक लेखक का जीवन परिचय आपको लिखना रहता है। सबसे इम्पोर्टेंट जो जीवन परिचय जो है बोर्ड बार बार बोर्ड के एग्जाम में जो पूछा जाता है वो आपको बता रहे हैं, जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से एक आपको जरूर बोर्ड के एग्जाम में लेखक का नाम देखने के लिए मिलेगा। इन लेखकों को जीवन परिचय तीनों का याद कर लीजिए, इसमें से एक आपको हंड्रेड परसेंटेज देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो ये आपके बोर्ड के एग्जाम में लेखक का जीवन परिचय लिखने के लिए पाँच नंबर का प्रश्न आता है, ठीक है। अब देखिए आगे चलिए देखते हैं सातवां नंबर का, कवि का जीवन परिचय। कवि का भी जीवन परिचय आते हैं, जिससे सबसे इंपॉर्टेंट जो जीवन परिचय बार बार बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है, सूरदास का, तुलसीदास का, बिहारी लाल का। तो इन तीनों में से एक का जीवन परिचय आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा। यह भी आपके टोटल पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जितने भी टॉपिक बता रहे हैं इन टॉपिकों को आप एक जगह कॉपी पे नोट कर लीजिए और इन्हीं टॉपिकों को आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला टॉपिक आपका है जहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, संस्कृत में एक श्लोक, कम से कम चार लाइन का एक श्लोक ऐसा याद कीजिएगा कि आपको बोर्ड के एग्जाम में आपको सीधे उस प्रश्न को लिखना रहेगा। तो आपके बोर्ड के एग्जाम में एक श्लोक, ठीक है, आपके लिखने के लिए आता है, जो टोटल कितने नंबर का रहेगा, दो नंबर का रहता है। तो आप चार लाइन का एक श्लोक याद कर लीजिए, संस्कृत में आप उसे लिख दीजिएगा। फिर इसके बाद आता है पत्र लेखन, ठीक है, जैसे अपने मित्र को पत्र लिखने के लिए देता है, या इसके अलावा अपने बहन की शादी हो रहा है उसके लिए अपने मित्र का जीव अपने मित्र को बुलाना है तो उसके लिए पत्र कैसे लिखा जाएगा, यदि तो ये पत्र से संबंधित आपको बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर का प्रश्न देता है, ठीक है, दो प्रश्न देगा, ठीक है, पत्र से संबंधित दो प्रश्न देगा, उसमें से एक का आंसर आपको देना रहता है, ठीक है। अब देखिए अगला जो है ग्यारहवां नंबर का टॉपिक है कि संस्कृत पर आधारित दो प्रश्न आपको करना रहेगा, यानी कम से कम चार प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में संस्कृत से संबंधित प्रश्न देता है, उसमें से केवल दो ही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में संस्कृत का संस्कृत में ही उत्तर देना रहता है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, यदि संस्कृत में पूछ रहा है तो इस प्रश्न का जो उत्तर देंगे संस्कृत भाषा में ही देंगे। इसका क्या होगा, ये दो प्रश्न का आंसर देंगे तो आपका प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, तो दो दो प्रश्न देंगे, दो प्रश्न का आंसर देंगे तो दो नंबर का यहाँ संस्कृत पर आधारित प्रश्न से संबंधित दो नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। अब यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा नंबर का जो प्रश्न पूछा जाता है यहाँ से पूछा जाता है बारहवां नंबर का निबंध।
निबंध में देखिए सात नंबर का ये प्रश्न रहता है, आप कम से कम चार या पाँच निबंध देता है, उसमें से एक निबंध ही आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहता है। जो सबसे इम्पोर्टेंट है निबंध, जो बार बार आपके बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होता है, वही यहाँ पे लिखे हैं। जैसे विज्ञान पे संबंधित आप निबंध को तैयार कर लीजिए, जनसंख्या संबंधित, प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण या प्रदूषण से संबंधित आप याद कर लीजिए, भ्रष्टाचार से संबंधित आप निबंध को तैयार कर लीजिए। तो इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में आपको निबंध देखने के लिए मिल जाएगा। इसलिए कि आपके बोर्ड के एग्जाम में कम से कम चार या पाँच निबंध देगा, उसमें से एक ही करना रहता है। तो ये जो टॉपिक बताए इसमें से कोई ना कोई आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक जितने भी टॉपिक बताए, यहाँ से पचास नंबर का तब आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो जाएगा। बीस नंबर का आपका बहुविकल्पी प्रश्न कहाँ से कैसे बनता है आपको टॉपिक बता चुके हैं। तो इस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में जो पेपर होगा टोटल सत्तर नंबर का पेपर होता है। जितने भी टॉपिक बताए इन टॉपिकों का यदि आप क्लियर कर लेते हैं तो आप सत्तर में आपको गारंटी देते हैं कि सत्तर नंबर का पेपर हो रहा है, तो उसमें आपका पैंसठ प्लस हिंदी में नंबर आएगा, पैंसठ प्लस, ठीक है, और तीस नंबर स्कूल से मिल जाएगा। तो इस प्रकार से जोड़ लीजिए पाँच छत्तीस नौ, यानी पंचानवे प्रतिशत नंबर आप आसानी से गेन कर सकते हैं। लेकिन आपको एक स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। ये देखिए आप बार बार ये शब्द बोलते रहे स्मार्ट वर्क। स्मार्ट वर्क का मतलब होता है पहले अपने सिलेबस को देखिए, सिलेबस को देखने के बाद उससे किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं उसको तैयार करना पड़ेगा। तो जितने भी टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट था और जो आपके सिलेबस में था, सभी टॉपिक को एक जगह आपको बता दिए हैं। तो इन टॉपिकों का आप जरूर क्लियर कर लीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज अपने टारगेट जो सेट किए होंगे वो टारगेट आप अचीवमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपको जितने भी टॉपिक बताएं उन टॉपिकों का आप ज़रूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को जितने भी टॉपिक बताएं इनको ज़रूर लिख लीजिएगा, और इसके साथ में आपको सभी टॉपिकों पे संबंधित जितने भी टॉपिक बताएं इन सभी पे आपको वीडियो जरूर अपलोड करेंगे, आप सभी को सभी टॉपिक को पढ़ाया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।